बदायूं के जिला महिला अस्पताल में बने एनसीयू वार्ड में संक्रमण फैलने से 20 दिन में 13 बच्चों की मौत हो चुकी है। डॉक्टरों की माने तो मरने वाले बच्चों में सबसे ज्यादा संख्या सीएचसी, पीएचसी से आने वाले बच्चे हैं। वहीं सीएचसी और पीएचसी से आने वाले बच्चों में पहले ही इतना संक्रमण होता कि वो यहाँ रिकवर भी नहीं हो पाता, जिससे मौत हो जाती है। बता दें कि जून से लेकर आज तक तकरीबन पचास बच्चों की मौत हो गई है। इसके बाद भी स्वास्थ्य विभाग चैन की नींद सो रहा है और बच्चे लगातार मर रहे हैं। इसका जिम्मेदार कौन है ये किसी को नहीं पता। वहीं लापरवाही बरतने के मामले पर सीएमओ राजेंद्र प्रसाद को शासन निलंबित भी कर चुका है। इसके बाद भी स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी लापरवाही बरत रहे हैं। वार्ड में तैनात डॉक्टर संदीप वार्ष्णेय के बताया कि जिला महिला अस्पताल के बजाय सबसे ज्यादा सीएचसी, पीएचसी से बच्चे आते हैं। यहाँ एक, एक बेड पर दो बच्चों को शिफ्ट किया जा रहा है। बच्चों की भीड़ को देखते हुए वार्ड में एक्स्ट्रा बेड भी बढ़ाए गए हैं।